नमस्कार दोस्तों, Career Platform आप सभी का स्वागत है। मैं हूं विनोद और आज हम इस वीडियो के अंदर पढ़ेंगे bleaching powder के बारे में। ये bleaching powder है क्या और किस तरह से इसका हम केमिकल नेम लिखेंगे, ये सारी चीज़ें बताएंगे, इसका स्ट्रक्चर किस तरह होता है। तो देखिए, जो bleaching powder का जो फॉर्मूला होता है इसमें तीन एलिमेंट होता है, एक तो कैल्शियम है, ऑक्सीजन और क्लोरीन है। तो इसीलिए C A O C L two, या आप इसको इस तरह लिख सकते हैं सी ए ओ सी एल और सी एल, इस तरह से bleaching powder का हम फॉर्मूला लिख सकते हैं। अब इसका केमिकल नेम क्या होता है, केमिकल, अ, नेम सबसे ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है, तो इसको यहाँ पर लिख लीजिए केमिकल नेम, किस चीज़ का, bleaching powder का। तो इसका केमिकल नेम होता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड हम बोलते हैं। क्या लिखेंगे, C A L C I U M, calcium oxychloride इसका केमिकल नेम है। कई नाम से जानते हैं इसको हम लोग, bleaching एजेंट के रूप में भी हम जानते हैं, अ, ये भी आपको ध्यान रखना होगा। Bleaching एजेंट या कैल्शियम हाइपोक्लोराइट भी बोले जाते हैं, या क्लोरिनेटेड टाइम बोल, बोल देते हैं हम लोग। तो इस तरह से केमिकल नेम क्या है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है, ये आपका इसका केमिकल नेम है, ठीक है। इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, केमिकल स्ट्रक्चर अगर कोई पूछता है तो इस bleaching powder का केमिकल स्ट्रक्चर भी एक बार जानना जरूरी है। तो देखिए केमिकल स्ट्रक्चर कैसा होता है, देखिए देखिए आप जैसे यहाँ कैल्शियम है तो यहाँ पर कैल्शियम बना दिया, इसके बाद एक ऑक्सीजन इधर और एक ऑक्सी जो है ऑक्सीजन इधर हमने रखा, ठीक है। और सॉरी यहाँ पे सॉरी इसका स्ट्रक्चर जो है यहाँ पे आप इस तरह से बनाइए। यहाँ पर देखिए कैल्शियम है और इधर जो है ओ सी एल और इधर जो है आप एक क्लोरीन जोड़ दीजिए। तो ये इसका स्ट्रक्चर हो गया किसका, bleaching powder का, सी ए ओ सी एल और सी एल, ये bleaching powder का जो है स्ट्रक्चर है। दूसरी बात क्या है कि हम इस bleaching powder का जो है हम किस तरह से बनाते हैं ये भी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले bleaching powder का फॉर्मूला याद रखिए, C A O C L two या सी ए ओ सी एल और सी एल, इस तरह से। केमिकल नेम क्या है, कैल्शियम हाइऑक्सीक्लोराइड, और इसका स्ट्रक्चर इस तरह से है। अब हम इसके डिस्कस करेंगे इसका प्रिपरेशन। देखिए bleaching powder बनाने का तरीका है, it is produced by the action of chlorine on dry slaked lime. देखिए ड्राई स्लैक लैम को क्लोरीन के प्रेजेंस में हम रिएक्शन कराएंगे तो हमारा क्या बन जाएगा, bleaching powder होगा। तो इस चीज़ को लिख लिया जाए, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, क्या लिखना है, it, it is produce, it is produced by the, by the action of chlorine, by the action of chlorine on dry, ये जरूरी है, ड्राई स्लैक लैम, स्लैक लैम। जो स्लैक लैम क्या होता है हमारा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। मैं यहाँ पर लिख, लिखता हूँ रिएक्शन सी ए ओ एच इसका होल ट्वाइस, इसी को बोलते हैं slaked lime, calcium hydroxide, slaked lime है ये, ठीक है। इसको हम क्या करते हैं, क्लोरीन के प्रेजेंस में रिएक्शन कराते हैं, ठीक है। तो हमारा जो रिजल्ट आएगा सी ए ओ सी एल, ठीक है, टू, ये हमारा प्लस आपका जो है एच टू ओ, और यही जो है हमारा क्या है, bleaching powder है। bleaching powder कैसा होता है, व्हाइट कलर का पाउडर होता है, और ये हमारा जो है सो वाटर आ गया। तो यही हमने bleaching powder देख लिया किस तरह से हम बनाते हैं। तो इस तरह इस इंपॉर्टेंट है कि bleaching powder का किस तरह से प्रिपरेशन करते हैं, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ पर सी एल टू क्या है, क्लोरीन है, और ये स्लैक लैम किसको बोलते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को। इसी को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, कैल्शियम, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये भी ध्यान रखिएगा। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को क्लोरीन के जो है प्रेजेंस में हम रिएक्शन कराते हैं तो bleaching powder, और इसको हम लोग कॉमन नेम इस तरह से भी हम नाम लिख सकते हैं, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड भी हम बोल सकते हैं इसका केमिकल नेम, और प्लस वाटर। अब हम बात करेंगे bleaching powder का यूजेज कहाँ है। दोस्तों bleaching powder का सबसे फर्स्ट यूज है कि डिसइंफेक्टिंग ड्रिंकिंग वाटर। देखिए जो भी ड्रिंकिंग पानी जो होते हैं ना पीने वाला, उस पीने वाला पानी को जब हम, अ, कैसे होता है, पहले तो पानी की सफाई करते हैं और उसको सफाई करने के बाद हम लोग जो है ना पाइपलाइन के थ्रू जब हम सप्लाई करते हैं तो सफाई करने के बाद जो है ना उसमें काफ़ी सारे बैक्टीरिया वगैरह रह जाता है, तो इसीलिए उसमें क्लोरीन मिलाया जाता है। तो जैसे क्लोरीन का पाउडर जो है ना बिल, या जैसे bleaching powder मिला दिया जाता है उसमें, तो उससे क्या होता है कि उस पर बैक्टीरिया सब सारे खत्म हो जाते हैं, बैक-, बैक्टीरिया को सबको समाप्त कर देता है, मर जाते हैं। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे यूज कर सकते हैं डिसइंफेक्टिंग ड्रिंकिंग वाटर के रूप में bleaching powder का फर्स्ट यूज है। सेकेंड यूज क्या है इस bleaching powder का, ये भी जानना जरूरी है। जैसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इन फर्टी केमिकल इंडस्ट्री, वहाँ पे यूज किया जाता है, तो इसको लिख लीजिए, oxidising, oxidising agent in chemical industry, chemical industry में और एज ए ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में भी bleaching powder का यूज होता है। थर्ड यूज क्या है, bleaching वुड पल्प, यहां पर लिख लीजिए bleaching wood pulp in paper industry में, पेपर इंडस्ट्री में भी यूज होता है bleaching powder का।
और नेक्स्ट जो है आपका bleaching powder का bleaching, bleaching cotton and linen in textile industry, textile industry. तो ये मेन चार यूजेज मैंने आपको बताया bleaching powder का, पानी को साफ करने के लिए as a oxidising agent in chemical industry, bleaching powder paper industry में यूज होता है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में भी यूज किया जाता है। ये चार यूजेज मैंने आपको bleaching powder का बताया। दूसरी बात है कि इसका फिजिकल प्रॉपर्टी अगर हम बात करें तो bleaching powder को हमने अभी बताया था, calcium hypochlorite is a white and grey solid at room temperature. Bleaching powder आप जब देखेंगे ना तो ये आपको व्हाइट कलर का आपको पाउडर होगा, जस्ट लाइक व्हाइट भी बोल सकते हैं या ग्रे कलर का एक तरह का पाउडर है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। और it is, uh, its solubility in water is 21 gram पर 100 M L and it's react with water when dissolve, जब इसको डिजॉल्व किया जाता है। इसके साथ साथ its solubility in hard water is relatively low when compare to its solubility in soft and medium hard water, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये था bleaching powder के बारे में दोस्तों। आज हम यहीं तक रखते हैं इस वीडियो में। Thank you, career platform.